तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है। जो भी हमारे बीए फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट है, यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट है, जिनका सब्जेक्ट सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र है, उनके लिए रामबाण और महासंग्राम रिवीजन वीडियो है, क्योंकि आपकी परीक्षा में जो प्रश्न आने वाले हैं वो इसी वीडियो से आएंगे। आपने इस वीडियो पे क्लिक कर दिया, इस वीडियो को देखने आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है और आप सही वीडियो पे आए हैं। बस इस वीडियो को मात्र पूरा देख लेंगे तो आप लोग खुद ही कल बोता बताएंगे जब पेपर हो जाएगा परसों कि सर आपने जो बताया था वही प्रश्न आया था। भरोसा करके देख लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैंने वो सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो पिछले वर्षों में लगातार पूछे जा रहे हैं, इस बार 2024 में पूछे भी गए हैं और आपकी परीक्षा कल परसों जो होने वाली उसमें आने भी वाले हैं। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करेंगे। खास बात इस वीडियो की यह है कि इसमें मैं आप लोगों को क्वेश्चन तो बताऊंगा, साथ साथ उसका उत्तर भी प्रस्तुत करूंगा, विद पीडीएफ के साथ आपको प्रोवाइड करूंगा। तो बस रिक्वेस्ट है कि, कि सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि कौन-कौन से प्रश्न परीक्षा में आएंगे, वो हम आपको बता रहे हैं। ये देख लीजिए, इसी वर्ष 2024 का पूरा का पूरा मॉडल है, पेपर है, बीए सेकेंड ईयर यानी कि fourth semester, BA second year में बीए फोर्थ सेमेस्टर होता है, ठीक है। सब्जेक्ट आपका सोशियोलॉजी है, प्रश्न पत्र यानी question paper का नाम है, पढ़ लीजिएगा। Social problems and issues of development India. परीक्षाएं लिखित होंगी जिन यूनिवर्सिटी में, उन सभी स्टूडेंट के लिए परीक्षा के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से वीडियो को देखते रहिएगा। सबसे पहले पूरा मॉडल पेपर आपको देखना है तो देख सकते हैं, ठीक है, ऐसे ही आएगा। सबसे पहले अतिरिक्त उत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, उसमें आपको 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे अतिरिक्त उत्तरीय में, तो सभी प्रश्न यहाँ पर दिए जाएंगे, कौन कौन से महत्वपूर्ण है, ठीक है। उसके बाद आपको, अ, 10 क्वेश्चन अतिरिक्त उत्तर में देखने के बाद आपको लघु उत्तरीय वाला, पॉइंट देखने को मिलेगा सेशन, ठीक है। तो लघु उत्तरीय में भी आपको प्रश्न के उत्तर देने होंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसी तरह आपको दीर्घ उत्तर में भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, यानी कि तीन तरीके के प्रश्न आएंगे, अति लघु, दीर्घ, और ऐसे ही पेपर आपकी परीक्षा में आपको भी देखने को मिलेगा। और मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ, जितने भी मॉडल पेपर में प्रश्न हैं, अगर आपको इनको बाकायदा अगर आप इनका उत्तर तैयार कर लेते हैं इस मॉडल पेपर में दिए गए क्वेश्चनों का, तो माइक लाल कोई पैदा नहीं जो आपको परीक्षा में फेल कर दे। मैं भरोसा दिला रहा हूँ आप लोगों को कि इस वीडियो में, इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन हैं इस मॉडल पेपर में, इन सभी का लगभग लगभग मैंने उत्तर तैयार कर लिया है, वो भी मैं आपको प्रस्तुत करने वाला हूँ। और साथ साथ अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर हैं, उसके लिए और मैं उसकी और मैं आप सभी को लेकर चलता हूँ, वही है हमारी महासंग्राम रिवीजन वीडियो। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। हालांकि ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर आपको सॉल्व करना है, इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए वो आपको नोट करना है। तो आज की इस वीडियो का तो सबसे पहला प्रश्न है, ध्यान से सुन लीजिएगा, बेरोजगारी। बेरोजगारी किसे कहते हैं, जिसको इंग्लिश में अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, ठीक है। बेरोजगारी बहुत ही बहुत ही पॉपुलर टॉपिक है और इससे जुड़े क्वेश्चन पक्का फंसेंगे। तो चलिए बेरोजगारी के बारे में जानते हैं। बेरोजगारी की जो परिभाषा है आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं, लेकिन बेरोजगारी के अनुसार अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग अपनी परिभाषा प्रस्तुत की है। वहीं पर एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है रॉफिन तथा ग्रेगोरी, इन्होंने अपने अनुसार बेरोजगारी की परिभाषा प्रस्तुत की है, जिसको लिखेंगे कि एक बेरोजगार व्यक्ति वह व्यक्ति है, यानी कि जिसके पास नौकरी नहीं वही बेरोजगार है, ठीक है। तो एक बेरोजगार व्यक्ति वह व्यक्ति है जो वर्तमान समय में काम नहीं कर रहा है, जो सक्रिय ढंग से कार्य की तलाश में है। और तीन नंबर, जो वर्तमान मजदूरी पर काम करने के लिए उपलब्ध है, जो वर्तमान मजदूरी पर काम करने के लिए उपलब्ध है वो भी बेरोजगार है, क्योंकि कम कीमत पे अगर आप कोई मजदूरी कर रहे हैं तो वो भी नथिंग के बराबर है, बेरोजगारी के बराबर ही है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, सिंपल सा पहला पॉइंट यही दिया गया है कि जो करंट समय में, वर्तमान समय में कोई काम नहीं कर रहा तो बेरोजगार है। काम का मतलब ये हो गया जिससे ऐसा कोई काम वो नहीं कर रहा जिससे उसके बदले पैसे आए। कुल मिला के मेन मुद्दा पैसा है, अगर पैसा आ रहा है तो आप रोजगार हैं, नहीं आ रहा तो बेरोजगार है, सिंपल सा फंडा, ठीक है। तो इसी तरह आप इसकी परिभाषा लिखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है, इस बार भी आएगा, नोट कर लीजिए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न भी बेरोजगारी से संबंधित है, लेकिन ये क्वेश्चन है कि बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है। सब कॉमन क्वेश्चन है, बार बार रिपीटेड है, आएंगे पक्का तय ही है, तो ध्यान से सुन लीजिए। बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है, सभी बहुत लोग जानना चाह रहे हैं इसका उत्तर, तो ध्यान से सुन लीजिए। बेरोजगारी दो प्रकार की होती है। पहली होती है आंशिक बेरोजगारी, तो ध्यान से सुनेंगे, पहली होती आंशिक रोजगारी, और आंशिक रोजगारी वह रोजगारी होती है जिसमें वे व्यक्ति आते हैं, यानी कि वो इंसान आते हैं जो पढ़े लिखे हैं लेकिन उन्हें रोजगार नहीं मिल पा रहा है। मतलब कि आंशिक बेरोजगारी का मतलब ये हुआ कि जो व्यक्ति, जो भी इंसान, लड़की लड़का जो पढ़े लिखे हैं फिर भी उनको नौकरी नहीं मिल पा रही, फिर भी उनको रोजगार नहीं मिल पा रहा, ठीक है, तो उन्हें बोला जाएगा आंशिक बेरोजगार, ठीक है। आंशिक बेरोजगारी के अंतर्गत इसलिए आते हैं क्योंकि उनके पास टैलेंट तो है, उनके पास स्किल तो है, उनके पास पढ़ाई, डिप्लोमा, कोर्सेज, डिग्रियां तो हैं, पर उनको नौकरी नहीं मिल रही। मिलती है नौकरी पर उनके काबिलियत के हिसाब से नहीं मिलती है। जैसे कि उन्होंने B C M tech B tech कर लिया है तो वो दस बारह हज़ार की नौकरी थोड़ी करेगा, वो तो कम से कम पंद्रह से बीस पच्चीस से शुरुआत होगी, वो नौकरी करना चाहेगा, कम से कम की बात कर रहा हूँ। बाकी तो बीटेक करने के बाद बीस पच्चीस हज़ार से ऊपर ही की नौकरी मिलती है, कम से कम की बात कर रहा हूँ शुरुआती दौर पर। तो बेरोजगार वो भी इंसान है जो पढ़ा लिखा, बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जो बीटेक एमटेक और बहुत अच्छे अच्छे कोर्स और बहुत अच्छे अच्छे स्किल्स गेन करने के बाद उनको नौकरी नहीं मिल रही, यहाँ तक कि दस बारह हज़ार तक की नौकरी भी नहीं मिल रही है, ठीक है। तो वही इंसान है जो पढ़े लिखे हैं लेकिन उनको रोजगार नहीं मिल रहा है। और दूसरा जो बेरोजगारी का प्रकार है वो है पूर्ण, ठीक है, पूर्ण समय बेरोजगारी। पहला है आंशिक बेरोजगारी, दूसरा है पूर्ण समय बेरोजगारी। तो यह बेरोजगारी वह बेरोजगारी है जो शुरू से ही बेरोजगार है, मतलब कि ये बेरोजगारी वह बेरोजगारी है पूर्ण समय बेरोजगारी जो शुरू से ही बेरोजगार है, मतलब उनके पास ना तो टैलेंट है, ना तो उनके पास कोई डिग्री है, ना तो वो पढ़े लिखे हैं, वो पहले से ही बेरोजगार हैं, ठीक है।
ध्यान से सुन लीजिए पॉइंट। पास किसी भी प्रकार की ना स्किल है, ना टैलेंट है, ना पढ़ाई है, ना पढ़े लिखे हैं, ठीक है। तो ये पूर्ण रूप से बेरोजगारी यानी कि पूर्ण समय बेरोजगारी के अंतर्गत आएंगे, क्योंकि पहले से ही इनके पास कोई स्किल्स नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, इसके बारे में महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त की बेरोजगारी निवारण के उपाय बताइए, यानी कि बेरोजगारी आपको हटाना, अगर आपको बेरोजगारी हटानी है तो उसके लिए कुछ उपाय हैं, ध्यान से सुन लीजिए। पहला है जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करना, मतलब कि जनसंख्या को रोकना। दूसरा है कृषि का विकास, यानी कि जितना हो सके कृषि किया जाए, ठीक है। जो आ, मतलब कि आजकल हर चीज़ दवाइयाँ से तैयार हो रही हैं, ठीक है, तो उसको नहीं होना चाहिए। तो यानी कि पूरी तरह से कृषि जो बिल्कुल एकदम नॉर्मल कृषि होती है, जो किसान गांव का करता है, उस प्रकार की खेती होनी चाहिए, ठीक है। तो कृषि की ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रों में की जानी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा भूभाग पे। अगला कि शिक्षा पद्धति में सुधार, यानी कि जो आपको शिक्षा दी जा रही है, यानी कि जो आपको पढ़ाया जा रहा है, उसमें काफ़ी ज़्यादा सुधार आना चाहिए। अगला कि रोजगार दफ्तरों की स्थापना, यानी कि जहाँ पर नौकरी मिल सकती है इंसान को, उस चीज़ की स्थापना करना, फैक्ट्री, कंपनी, ठीक है, और बहुत बड़े बड़े ऑफिस, उन सब चीज़ों का स्थापना, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट है कि रचनात्मक कार्य, यानी कि कुछ आपके अंदर क्रिएटिविटी होनी चाहिए, ठीक है, कुछ अलग करने की योग्यता। अगला एक वर्तमान देश की वर्तमान अर्थव्यवस्था में सुधार, यानी कि जो हमारी अर्थव्यवस्था देश की, इसमें और अच्छे से सुधार किया जा सके। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग का विकास, यानी कि जो घर से काम किए जा रहे हैं उसमें विकास होना चाहिए, ताकि हर इंसान एम्प्लॉयमेंट हो जाए, यानी कि बेरोजगार ना रहे, रोजगार प्राप्त वाला हो जाए। व्यवसायिक शिक्षा, यानी कि आपको बिजनेस संबंधित नॉलेज दिया जाए, ठीक है, शिक्षा दी जाए। तो ये कुछ प्रमुख बेरोजगारी निवारण के उपाय हैं जिनको आपको ध्यान रखना प्रमुख प्रश्न है। अब बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि भारत में अपराध के कारण बताइए। भारत में बहुत सारे क्राइम अपराध हो रहे हैं, तो उसके कारण क्या है, किस वजह से भारत में अपराध हो रहे हैं, उनके बारे में जानते हैं। तो ध्यान सुन लीजिएगा। पहला पॉइंट है कि कमजोर कानून। देखिए, हम ये क्वेश्चन जो है स्वयं से पिछले वर्षों के रिकॉर्ड के मुताबिक इस प्रकार इस प्रकार की जो शिक्षा नीति उसको देखते हुए क्वेश्चन मैंने स्वयं से तैयार किए हैं, इसलिए यहाँ पर कोई नंबरिंग नहीं, इसके टेंशन में मत रहेगा। लेकिन क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन ऐसा ही आ जाएगा कि भारत में अपराध के कारण बताइए, या फिर भारत में अपराध के कारण के बारे में लिखिए, या फिर व्याख्या कीजिए, उल्लेख कीजिए। तो आपको मैं बता दे रहा हूँ, ऐसे क्वेश्चन आएगा, भारत में अपराध के कारण बताइए। तो आपको लिखना है नंबर एक कि कमजोर कानून व्यवस्था, यानी कि बहुत लोग ऐसे हैं जो बड़े-बड़े क्राइम कर देते हैं फिर भी उनको सज़ा नहीं मिलती है। तो वही बताया जा रहा है, कमजोर कानून की व्यवस्था। भारत में अपराध का मुख्य कारण पुलिस प्रशासन व कानून व्यवस्था की शिथिलता है, मतलब कि उनकी एक लोग एक, एक तरीके से बोल सकते हैं कि लापरवाही, ठीक है, या फिर आ, किसी के कोई क्राइम कर रहा है तो एक्शन ना लेना, ठीक है, तो ये बहुत बड़ा कारण है। दूसरा, बेरोजगारी भारत में तेजी से बढ़ रही, जनसंख्या के कारण बेरोजगारी की समस्या का उदय हो रहा, मतलब कि भारत में बेरोजगारी बढ़ रही है। मतलब कि पहली बात तो ये है कि बेरोजगारी भारत में तेजी से बढ़ रही, बढ़ रही है और इसका जो मुख्य कारण वो जनसंख्या में वृद्धि है। जनसंख्या के कारण बेरोजगारी की समस्या का उदय हो रहा है और ये बहुत बड़ी समस्या है जिसके कारण अपराधों की संख्या में वृद्धि हो रही। मतलब जनसंख्या बढ़ेगी, नौकरी आपको मिलेगी नहीं, तो आप गलत राह पे जाएंगे, गलत कदम उठाएंगे, गलत कार्य करेंगे, ठीक है, तो इससे क्या होगा, अपराधी तो होगा। तो ये बहुत बड़ा कारण है। अगला है कि लोगों का निजी स्वार्थ, यानी कि बहुत लोग स्वार्थी होते हैं, अपना खुद ही का अलग अलग ही उनका स्वार्थ होता है, कुछ अलग ही इच्छा होती करने की। संस्कारों का अभाव, यानी कि जो आपके पैटर्न है, जो आपके रीति रिवाज कल्चर है, जो आपके बाबा जी दादाजी आपको दे रहे हैं, उन संस्कारों को आप लोग ना अपनाना, या फिर बहुत सारे ऐसे फैमिली वाले हैं जो आपको अच्छे संस्कार नहीं दे पा रहे हैं, ठीक है, वो आपको और लापरवाह बनाते जा रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी समस्याएं हैं अपराध की भारत में, तो ध्यान रखेंगे। बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि वर्तमान समय में बाल अपराध रोकने के बता पाइए, उपाय बताइए। ये क्वेश्चन है कि भारत में बाल अपराध किसे कहते हैं, या फिर क्वेश्चन इस प्रकार हो सकता है कि भारत में जो बच्चे अपराध करते हैं, बाल अपराध होते हैं, उनको सुधारने का उपाय बताइए, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पर मैं लिखने का प्रयास कर रहा हूँ, एक मिनट रुक जाइए, यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा अभी, ठीक है, ये जिससे हमको लिखना है। तो चलिए एक मिनट, हाँ, फिलहाल क्वेश्चन यही है कि भारत में बाल अपराध रोकने के उपाय बताइए, क्वेश्चन ऐसा है। तो उत्तर लिखेंगे, भारत में, क्वेश्चन लिख लीजिए, भारत में बाल अपराध रोकने, बाल अपराध रोकने के रोकने के उपाय बताइए, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन होगा, ध्यान रखेंगे। तो उत्तर लिखेंगे, वर्तमान समय में बाल अपराध रोकने के उपाय दो प्रकार के किए जा रहा। पहला, उनके लिए नए कानून बनाए गए हैं और दूसरे सुधार संस्थान और स्कूल बनाए गए हैं, क्योंकि उन्हें रखने की सुविधा सुधारात्मक संस्थान, बोस्टल स्कूल, बाल सलाह केंद्र, प्रोबेशन, ठीक है, प्रोबेशन छात्रावास आदि ये कुछ प्रमुख उपाय किए गए हैं बाल अपराध के लिए। तो इनको आपको ध्यान रखना, हालांकि हमेशा नहीं फंसता, लेकिन ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर आ भी सकता है। अगला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है कि भ्रष्टाचार की परिभाषा दीजिए, भ्रष्टाचार किसे कहते हैं, भ्रष्टाचार के बारे में लिखिए, भ्रष्टाचार का उल्लेख कीजिए। तो भ्रष्टाचार एक बहुत बड़ा टॉपिक है, तो भ्रष्टाचार से जुड़े इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। भ्रष्टाचार की परिभाषा दीजिए, भ्रष्टाचार का अर्थ बताइए, भ्रष्टाचार की व्याख्या कीजिए, तो भ्रष्टाचार क्यों हो रहा है, ऐसे विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सिंपल सा इसका अर्थ लिखना है, उत्तर लिखना है कि भ्रष्टाचार का मतलब आपको लिखना है पहले कि भ्रष्ट यानी कि बुरा, भ्रष्ट पहला जो अच्छा है, भ्रष्ट को अगर दो भागों में, भ्रष्टाचार को दो भागों में बांटा जाए तो भ्रष्ट प्लस आचार आएगा, ठीक है। तो जिसमें से भ्रष्ट का अर्थ है बुरा, ठीक है, और जो आचार है इसका मतलब हो गया, मतलब कि भ्रष्ट का मतलब बुरा या फिर बिगड़ा हुआ, ठीक है। भ्रष्ट जो होता है उसको बुरा कहेंगे, फिर बिगड़ा हुआ कहेंगे। तथा जो आचार है इसका मतलब हुआ आचरण, यानी कि आपका जो बिगड़ा आचरण है या फिर बुरा आचरण है उससे संबंधित, ठीक है। तो अर्थात भ्रष्टाचार का शाब्दिक अर्थ है कि वह आचरण, वह, ठीक है, आपका आ, जो नियम कानून है या फिर आप लोग जिसको आचरण बोलते हैं, ठीक है, जैसे आपकी मान लीजिए कि फैमिली या फिर आपकी खुद की आचरण जो होते हैं, अच्छे आचरण वाले, बुरे आचरण वाले, वही वाला आचरण है, ठीक है। तो इसका आचरण का अर्थात सिंपल सा फिर से पढ़ लीजिए, भ्रष्ट यानी बुरा या बिगड़ा हुआ तथा आचार का मतलब हुआ आचरण, अर्थात भ्रष्टाचार का शाब्दिक अर्थ है कि वह आचरण जो किसी भी प्रकार से अनैतिक और सु, ठीक है, अनुचित हो, अनैतिक और अनुचित हो, उसको हम भ्रष्टाचार कहेंगे, ठीक है। तो कोई भी कार्य हो वो अगर किसी भी प्रकार से अनैतिक है, गलत है और अनुचित है, यानी कि बिल्कुल ही गलत है, मतलब कि एक तरीके से अनैतिक है, वो तो पहले जायज़ ही नहीं है, और दूसरा हो रहा है तो वो एकदम गलत तरीके से हो रहा है, अनुचित है, तो इसको हम क्या कहेंगे, भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार के बहुत बड़े बड़े उदाहरण हैं। आप हर जगह आप जाइए, बैंक जाइए, कहीं पर कोई काम कराना आपका सरकारी, तो हर जगह आपके दलाल बैठे हुए हैं। वो कहेंगे कि आप हमें एक हज़ार दे दीजिए, दो हज़ार दे दीजिए, जैसा भी काम हो, वो कहेंगे कि हम आपका काम करा देंगे, जबकि वो काम फ्री यानी कि जीरो बैलेंस पे होने, यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है, लेकिन आप उसको बार-बार नहीं करा पा रहे हैं। लेकिन वहीं पर दलाल जो होता है वो आपसे हज़ार, दो हज़ार या फिर जिस हिसाब से काम है उस हिसाब से पैसे लेकर आपका काम कराता है। तो क्या हो गया, भ्रष्टाचार हो गया। या फिर कोई भी सरकारी ऑफिसर है या फिर प्राइवेट ऑफिसर है, वो किसी भी डिपार्टमेंट का हो सकता है, ठीक है, आप उसके पास किसी भी कार्य के लिए बार-बार जा रहे हैं, लेकिन फिर भी आपका वो काम नहीं कर रहा है, लेकिन आपके एक बार कहने पर कि फ़र्क किसी तरह करा दीजिए हमारा काम, लेकिन पैसे आप ज़्यादा ले सकते हैं, तो वो फिर डिमांड करेगा कि नहीं हमें पाँच हज़ार रुपये चाहिए तभी आपका ये काम कराएंगे, ठीक है। तो क्या हो गया, भ्रष्टाचार के अंतर्गत तो आ गया, तो इसे कहेंगे भ्रष्टाचार। उसके बाद फिर से यहाँ पर भ्रष्टाचार से संबंधित क्वेश्चन है कि भ्रष्टाचार से आप क्या समझते हैं, इसके प्रकारों का उल्लेख कीजिए। तो ध्यान से सुनेंगे उत्तर कि जब सार्वजनिक धन यानी कि जिस पे सभी का अधिकार है, सार्वजनिक धन और पद का इस्तेमाल अधिकारी या कर्मचारी द्वारा व्यक्तिगत लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से किया जाए तो ऐसे कृत्य को भ्रष्टाचार कहा जाता है। यानी कि सार्वजनिक धन का मतलब जिस पे सबका अधिकार हो और पद का इस्तेमाल करे, मतलब कि अपने पद का जो है, अपने जो पोस्ट का वो गलत इस्तेमाल कर रहा है कोई भी अधिकारी, कोई भी कर्मचारी, वो भी अपने स्वयं के लाभ के लिए कि हमारा इससे घर चलेगा, हम और भी फाइनेंशियली स्ट्रांग होंगे, ठीक है। तो जो व्यक्तिगत लाभ प्राप्त करने के लिए उद्देश्य जो भी कार्य किया जाता है उसको भ्रष्टाचार कहा जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे। अतः प्रत्यक्ष या पर, ठीक है, परोक्ष रूप से व्यक्तिगत लाभ के लिए निर्धारित कर्तव्यों की ज्ञान, कर्तव्यों की जानबूझकर अपेक्षा करना ही भ्रष्टाचार है। तो इस पॉइंट को जरूर ध्यान रखेंगे, बहुत पॉपुलर प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है कि भ्रष्टाचार के पांच कारण बताइए। तो भ्रष्टाचार के बहुत सारे कारण हैं। नंबर एक पे आप लोग लिख सकते हैं वस्तुओं और सेवाओं की कमी, यानी कि जो आपकी सुविधाएं हैं वो कमी हो रही हैं, पारदर्शिता का अभाव हो रहा है, लाल फीताशाही और आकार्तिक नियम तथा प्रक्रियाएं जो बहुत समय नष्ट, बहुत समय नष्ट करते हैं। अगला प्रशासनिक अभिकरण अस्थायी निर्णयों द्वारा प्रदान की गई वैधानिक संरक्षण, ठीक है, संरक्षण जो इस सिद्धांत पर आधारित है कि ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख आपके भ्रष्टाचार के कारण हैं, जिनका हालांकि और भी बहुत सारे कारण हैं, लेकिन आप इतना भी लिख देंगे तो भी पूरे नंबर मिल जाएंगे, तो आप बना के भी लिख सकते हैं भ्रष्टाचार के कारण। महत्वपूर्ण प्रश्न है कुल मिला के। अगला है कि साइबर अपराध, जिसको आप लोग बोलते हैं साइबर क्राइम के बारे में बताइए। साइबर क्राइम किसे कहते हैं, साइबर क्राइम के क्या तत्व हैं, क्या तात्पर्य है, क्या अर्थ है, लिखिए। तो उत्तर लिखेंगे, साइबर शब्द से भली भांति परिचित होने के पश्चात हम सीधे तौर पर यह कह सकते हैं कि साइबर अपराध का तात्पर्य उन गैर कानूनी गतिविधियों से है जिन्हें कंप्यूटर नेटवर्क एवं सूचना और संचार प्रौद्योगिकी से जुड़े इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों तथा इंटरनेट के माध्यम से या उनकी मदद से अंजाम दिया जाता है। तो साइबर क्राइम का सिंपल सा मतलब यही हुआ कि जो भी काम या फिर जो भी आपके साथ गलत काम हो रहा है वो इंटरनेट, मोबाइल या फिर कंप्यूटर या फिर इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से किया जा रहा है गलत कार्य, ठीक है, आपके हानि आपको पहुंच रही है, तो उसको हम कहेंगे साइबर क्राइम। यानी कुल मिला के साइबर जो क्राइम है वो कंप्यूटर, इंटरनेट, ठीक है, मोबाइल और टेक्नोलॉजी की जो बहुत सारी अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक उपकरण हैं उनके माध्यम से जो क्राइम किया जाता है और जो ठगी की जाती है, जो आपका नुकसान होता है, उसको हम साइबर क्राइम कहेंगे। एग्जाम्पल के रूप में मान लीजिए कि आपके पास कई फ़ोन आता है, कोई कॉल आता है और वो बोलता है कि आपके मोबाइल पे एक ओटीपी उसने भेजी, ठीक है, और आपके पास तुरंत फ़ोन आ जाएगा 10-5 मिनट बाद, और वो आपके पास फ़ोन करेगा और बोलेगा कि हमने आपके नंबर पे एक ओटीपी भेजी, उसको भेज दीजिए। भेजना इसलिए क्योंकि आपकी 5 लाख की लॉटरी लग गई है, आप वो ओटीपी भेजिए, जैसे ओटीपी भेजेंगे आपके खाते में 5 लाख रुपए पहुंच जाएंगे। ये फ़ोन पे कोई बंदा फ़ोन करता है, वो बोलता है, तो ध्यान से सुनेंगे, इसी तरह होता है। एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बता रहा हूँ, आपके पास भी बहुत सारे फ्रॉड कॉल आए होंगे जिसमें से बताया गया होगा कि एक ओटीपी आए आपके मोबाइल पे, बता दीजिए आपके लॉटरी लग गई, 5 लाख आपके खाते में आने वाले हैं। तो बहुत सारे जो स्मार्ट हैं, जो जानकार हैं, वो तो भैया कहेंगे कि भैया हम किसी भी ओटीपी को नहीं शेयर करेंगे और ना ही हम आपको ओटीपी बताएंगे, आइंदा दोबारा इस फ़ोन पर कॉल मत करना, क्योंकि वो समझ जाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो लालच में आ जाते हैं, जिनको जानकारी नहीं होती है, वो तुरंत के तुरंत आपके आई मोबाइल पे ओटीपी जो आती है उसको बता देते हैं, और जैसे बताते हैं वो आपका जितना कंट्रोल है मोबाइल का, लैपटॉप का, डिवाइस का, वो अपने अंडर कर लेते हैं। तो उससे आपका डेटा पूरा लीक हो जाता है पर्सनल, प्लस आपके बैंक खाते भी खाली हो जाते हैं, जो भी अमाउंट रहता है अकाउंट में, ठीक है। तो इस प्रकार किया जाता है साइबर क्राइम। और जैसे जैसे टेक्नोलॉजी, जैसे जैसे देश विकास कर रहा है, वैसे वैसे क्राइम भी बढ़ रहे हैं, वो भी साइबर क्राइम। भाई टेक्नोलॉजी बढ़ेंगे, सुविधाएं बढ़ेंगी, तो सिंपल सी बात है कि उसके लिए भाई हर आ, मतलब कि चीज़ के दो पहलू होते हैं, दिन है तो रात है, लाभ है तो हानि है, आ, बुरा है तो अच्छा है, तो इस हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, वैसे ही इसमें भी है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि दुर्खीम की आत्महत्या के सिद्धांत बताइए, यानी कि दुर्खीम के अनुसार आत्महत्या क्या है।
दुर्खीम प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने क्या बताया है आत्महत्या के बारे में आपको लिखना बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। तो आत्महत्या का सिंपल सा मैं मतलब आपको बता दे रहा हूँ। क्वेश्चन ऐसा भी आएगा कि आत्महत्या किसे कहते हैं, आत्महत्या के प्रकार बताइए, आत्महत्या लोग क्यों करते हैं, और ऐसा भी प्रश्न हो सकता है दुर्खीम की आत्महत्या के सिद्धांत बताइए। तो आत्महत्या का सिंपल सा मतलब यही हुआ, आत्म का मतलब हो गया स्वयं, हत्या का मतलब होगा खत्म करना, मतलब कि अपने आप को, ठीक, अपने आप को स्वयं से मार लेना, स्वयं से ख़त्म कर लेना ही आत्महत्या है। बाकी आप इसके बारे में डिटेल में बना के लिख सकते हैं। आत्महत्या कई टाइप के होते हैं, कुछ लोग फांसी लगा के मर जाते हैं, कुछ लोग नदी में कूद कर मर जाते हैं, कुछ लोग दस बिल्डिंग पे कूद कर मर जाते हैं, कुछ लोग जहर खा के मर जाते हैं। और इसके अलग-अलग जो टाइप हैं, ठीक है, वो भी हैं, रीजन, ठीक, कारण भी हैं, और इसके जो प्रकार हैं वो भी हैं। जैसे कि बहुत, ये तो भाई मैं आपको बता रहा हूँ टाइप, जैसे कि फांसी लगा के मर लेना, जहर खा के मर लेना, बिल्डिंग से कूद कर मर जाना, ये सब आपके क्या हैं, ये आत्महत्या के प्रकार हैं। लेकिन कारण कौन-कौन से, ध्यान सुन लीजिए। बहुत लोग किसी भी एग्जाम में ट्वेल्थ जो दसवीं बारहवीं का एग्जाम होता है उसमें फेल हो जाते हैं तो आत्महत्या कर लेते हैं। कुछ लोगों को मेंटली मतलब स्ट्रेस किया जाता है फैमिली की ओर से, उनको बार-बार प्रताड़ित किया जाता है, मेंटली स्ट्रेस किया जाता है, तो इसलिए लोग कर लेते हैं। बहुत लोग किसी कर्ज में डूब जाते हैं तब भी वो लोग अपने आत्महत्या कर लेते हैं। या फिर बहुत लोग के पास बहुत ही ए, मतलब कि समस्याएँ कुछ ऐसी आ गई हैं, ठीक है, जिससे उनके पास कोई उपाय नहीं बचा, तब भी लोग आत्महत्या कर लेते हैं। बहुत लोगों के पास बे-, जो बेइज्जती हो जाती है या फिर आ, समाज में उनकी नाक कट जाती है, इस वजह से वो लोग भी आत्महत्या कर लेते हैं। ये कुछ अलग-अलग कुछ कारण हैं, कुछ प्रकार हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। अच्छे से लिख दीजिएगा, बना के लिख दीजिएगा, कोई टेंशन नहीं लेगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि आतंकवाद की परिभाषा दीजिए। आतंकवाद का मतलब सिंपल सा हो गया कि एक प्रकार की हिंसात्मक गतिविधि है आतंकवाद। अगर कोई व्यक्ति या कोई संगठन अपने आर्थिक, राजनीतिक एवं विचारात्मक लक्ष्यों की पूर्ति, ठीक है, प्रतिपूर्ति के लिए देश या विदेश के नागरिकों की सुरक्षा को निशाना बनाए तो उसे आतंकवाद कहा जाएगा। तो आतंकवाद का मतलब यही हुआ, कोई फाइनेंशियली यानी कि रुपये पैसे के लिए, राजनीति के लिए अपने देश से गद्दारी करे, अपने देश के नागरिकों से गद्दारी करे और उनको निशाना बनाए, ठीक है, उसको हम आतंकवाद कहेंगे। या फिर एग्जाम्पल के रूप में कोई पाकिस्तान का बंदा है और आप इंडिया में रह रहे हैं और आपके पास बहुत समस्या हैं और पाकिस्तान वाला कोई भी इंसान है, वो आतंकवादी है, यानी कि वो बहुत गलत काम करता है, वो आपका ऑफर करता है कि हम आपको दस लाख रुपए देंगे और अपने देश में जो एक इंसान रह रहा है, कोई पार्टी का नेता है, उसको ख़त्म करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप उसके पास जाएंगे, पूरी जानकारी लेंगे, फिर आप वो अपने ही देश के मंत्री को या फिर किसी अन्य व्यक्ति को मार देंगे तो क्या कहलाएगा, आतंकवाद कहलाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार के बहुत सारे इस वीडियो में प्रश्न दिए गए हैं, आतंकवाद के प्रकार है, बहुत हाई लेवल क्वेश्चन है। तो इस पीडीएफ में जितने भी क्वेश्चन दिए गए अगर आप इनको अच्छे से तैयार कर लेते तो माई का लाल कोई फ़ायदा नहीं जो आपको परीक्षा में फेल कर सके। मैं फिर से बोलूँगा, और ये पीडीएफ एक है, एक और हमारे पास पीडीएफ है, वो भी महासंग्राम पीडीएफ है। तो ये दोनों को दोनों पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम व्हाट्सएप पे मिल जाएंगी, ठीक है। तो दोनों से ज्वाइन हो सकते हैं, और WhatsApp Group से ज्वाइन होने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक WhatsApp Group का लिंक मिलेगा, जैसे उस पर जाएंगे, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे WhatsApp Group पे तो आपको व्हाट्सअप खुलेगा, वहाँ पर हमारे ग्रुप से ज्वाइन होंगे तो वहाँ पर आपको लिख के नीचे लिखा रहेगा एडमिन, ठीक है, क्योंकि आप मैसेज नहीं कर सकते, ग्रुप में हमने लॉक कर रखा है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट फालतू मैसेज करते हैं। तो जैसे आप ग्रुप पे जाएंगे तो नीचे आपको नीले नीले कलर से एडमिन दिखेगा, तो एडमिन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपको हमारा नंबर चैट पे शो होने लगेगा व्हाट्सअप पे, तो आप हमें मैसेज कर देंगे व्हाट्सअप से ही, व्हाट्सअप पे ही बोल देंगे कि सर हमें ba 4th semester sociology यानी कि समाजशास्त्र की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए। जैसे आप इतना कहेंगे हम आपको तुरंत के तुरंत आपको सेंड कर देंगे पीडीएफ। तो आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा। और ये आपका अपना ही चैनल है success2u, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी आपको मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।